Hello everyone, welcome to tasty foodie. आज हम बनाएंगे bharma karela. करेला को हमने धो लिया है। सबसे पहले हम करेला को छील लेंगे। यदि आप इस तरह से bharma karela बनाएंगे तो खाने में भी टेस्टी लगेंगे और बहुत जल्दी से बनके तैयार हो जाएंगे और बिल्कुल भी कड़वे नहीं लगेंगे। करेला को हमने छील लिया है। अब हम इसे बीच से काट लेंगे और अंदर के बीज निकाल देंगे। इसे आप चम्मच से भी निकाल सकते हैं, चाकू से भी निकाल सकते हैं और हाथों से भी, जैसे भी आपसे बने। करेला को हमें अंदर से खाली कर लेना है जिससे मसाला भर जाए। फ्रेंड्स, यदि रेसिपी पसंद आती है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। करेला को हमने अंदर से खाली कर लिया है। इसी तरह से हम सारे करेलों के बीज निकाल देंगे। बीज को हम अलग कर देंगे और छिलकों को सब्जी में यूज करेंगे। करेला में आधी चम्मच नमक डाल देंगे, छिलकों में भी डाल देंगे। आधी चम्मच हल्दी करेला में डालेंगे, छिलकों में भी डाल देंगे। हाथों से मिला देंगे जिससे नमक सभी जगह लग जाए। करेला को भी हम हाथों से मिला देंगे जिससे नमक सभी जगह लग जाए। एक घंटा के लिए ढककर रख देंगे। एक घंटा हो गया है। हम छिलकों को मुट्ठी में दबाएंगे और इसका पानी निचोड़ देंगे। यदि आपके पास समय हो तो एक घंटा से ज़्यादा भी रख सकते हैं। आप देख सकते हैं करेला में कितना पानी निकला है इनकी छिलकों में। इस पानी को हम अलग कर देंगे। करेला को भी दबा लेंगे। इस पानी को भी हम अलग कर देंगे। अब हम गैस पर कढ़ाई रखेंगे, उसमें एक गिलास पानी डाल देंगे। जैसे ही पानी में उबाल आ जाएगा हम छन्नी रखेंगे, करेला रख देंगे और 10 मिनट के लिए ढक देंगे स्टीम होने के लिए। 10 मिनट हो गए हैं, करेला भी स्टीम हो गए हैं, निकाल लेते हैं। यदि आप इस तरह से करेला बनाएंगे तो बहुत जल्दी से बनके तैयार हो जाएंगे। ऑयल गरम है, जीरे, सौंफ, प्याज, लहसुन, हरी मिर्च। प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, सिर्फ सॉफ्ट ही करना है। अब हम इसमें डाल देंगे छिलके। प्याज के साथ छिलके भी भुन जाएंगे। फ्रेंड्स, यदि रेसिपी पसंद आती है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। दो तीन मिनट के लिए प्याज के साथ हमने छिलकों को भी भून लिया है। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे।
हल्दी, धनिया, लाल मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च, गरम मसाला, दो चम्मच सौंफ डाल देंगे। इसे हमने दरदरा कूट लिया है। अमचूर अमचूर ज़रूर डालिएगा, इससे करेला का कड़वापन चला जाता है, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। स्वाद अनुसार नमक नमक हम कम डालेंगे क्योंकि पहले हमने करेला में भी डाला था। सभी को मिला देंगे। सभी चीज़ें अच्छे से मिल गई हैं और दो तीन मिनट के लिए मसाला भी अच्छे से भून लिया है। मसाला बन के तैयार है। अब हम इसे करेले में भर देंगे। इसी तरह से हमने सारे करेले भर लिए हैं। ऑयल गरम है, इसमें करेले रख देंगे। फ्लेम को लो करेंगे और इसे ढककर रख देंगे और बीच में चेक भी कर लेंगे, पलट देंगे, फिर से ढक देंगे, फिर से पलट देंगे एक बार। दो मिनट के लिए हम और ढकेंगे, फिर से पलट देंगे। और आप देख सकते हैं karela ki sabji बनके तैयार है, कितनी अच्छी सब्ज़ी बनी हुई है। फ्रेंड्स, यदि रेसिपी पसंद आती है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और इस तरह से एक बार करेले बनाकर ज़रूर ट्राई।